नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं एक ऐसे विषय के साथ, मंगल रेखा। मंगल उग्रता है, मंगल अगर कहा जाए धन है, मंगल अगर कहा जाए प्रॉपर्टी है, मंगल अगर कहा जाए तो सुख है, परिवार का सुख है। मंगल अगर कहा जाए, देखिए मंगल एक ऐसा ग्रह है जो कर्ज में डालता है तो फिर निकलने नहीं देता और कर्ज के दलदल में व्यक्ति को जो है कहीं ना कहीं ख़त्म कर देता है या फंसा देता है या परेशान कर देता है। मंगल से संबंधित कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अभी तक जो चीज़ें आपने देखी होंगी, जो मैंने बताया या अन्य जगहों पे जो है आपने, ये रेखा है जीवन रेखा के साथ ये मंगल रेखा है, ज़मीन होगी उसमें कोई दो राय नहीं है। यही दो चार चीज़ें आपने सुनी होंगी कि मंगल रेखा बगल में तो अच्छा हो गया। देखिए मंगल रेखा बगल में है, किस तरीके से है वो डिपेंड करता है कि व्यक्ति के लिए कितना अच्छा है, कितना लाभ है, कितना नुकसान है, किस तरीके से मंगल की रेखा को देखा जाता है। यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, पूरा देखना, और इसको अगर आपने देख लिया तो मंगल से संबंधित तुरंत आप फलित कर देंगे, तुरंत अपने हाथ में देख लेंगे, अरे मंगल तो मेरा, ये तो मुझे ये देगा, या ये नुकसान कराएगा या फायदा देगा, तुरंत आप जो है मेजरमेंट कर लेंगे। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। देखिए मंगल रेखा होती क्या है पहले समझ लीजिए। ये जीवन रेखा है। जीवन रेखा के बगल में बहुत सारे हाथों में आपने देखा होगा कि उसके बगल में एक रेखा चलती है, हम लोग उसको मंगल रेखा कहते हैं। जिन लोगों की जीवन रेखा मोटी है और मंगल रेखा पतली है, मोटी होने का मतलब नहीं बहुत चौड़ी हो गई, मोटी होने का मतलब जो है इससे ये मोटी है, जीवन रेखा मोटी है मंगल रेखा से ज़्यादा। ऐसे में कहा जाएगा ये सुख सुविधाओं को दिखाती है, ये अच्छे मंगल को दिखाती है, समाज से लड़ने की ताकत देती है, कहीं ना कहीं जमीन से संबंधित सुखों को बढ़ाती है, परिवार का सुख ऐसे लोगों को मिलता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों के हाथ में मंगल की रेखा ज़्यादा गाढ़ी है और जीवन रेखा उसके मुकाबले कम है, उसके मुकाबले। इसका क्या मतलब है? स्वभाव से अक्खड़ ऐसे लोग होते हैं, स्वभाव बड़ा अजीब सा होता है, क्रोध बिल्कुल चढ़ा रहता है, बहुत लंबे समय तक मित्र नहीं बन पाते और कहीं ना कहीं जो है जिन लोगों को अपना कहते हैं उनसे धोखा मिलता है। अनुशासन में रहने वाले, अपना सारे काम जो है समय से होना चाहिए। परिवार वाले कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बातों को लेकर दुखी रहते हैं। मकान जमीन से संबंधित चीज़ों के लिए अच्छा है और कहीं ना कहीं ये भी कहा जाता है कि मकान जमीन से संबंधित समय के अनुसार ऐसे लोगों की बन जाती है। लेकिन वहीं कुछ ऐसी प्रॉपर्टी होती है या संपत्ति होती है जो तनाव भी देती है। माता या पिता दो में से एक लोग के सुखों में ये कमी करता है, वैवाहिक सुखों में कमी करता है। अगर ये रेखा आपकी जो है ज़्यादा गाढ़ी है इसके मुकाबले वैवाहिक सुखों में कमी करता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। एक सज्जन चलिए वीडियो लंबा हो जाएगा, नहीं तो एक मैं आपको उदाहरण देता, बहुत अच्छा उदाहरण देता, लेकिन फिर कभी मैं आराम से बताऊंगा, अभी वीडियो कर लेते हैं। ये रेखा अगर निर्दोष है, निर्दोष मतलब ये हो गया मंगल रेखा कोई विशेष तिल दाग धब्बा ना हो इसके ऊपर, या फिर कोई दीप का साइन ना हो इसके ऊपर, तो कहीं ना कहीं ये जीवन रेखा को सपोर्ट करने वाली रेखा कहलाती है। ये रेखा अगर कहा जाए तो इस रेखा को सपोर्ट करेगी, और जीवन रेखा का मतलब हो गया सभी प्रकार के सुख। ये आपकी गलतफहमी है, बहुत सारे लोगों की गलतफहमी है, बहुत सारे, मैं यहाँ पर ये, मैं आपकी नहीं, मैं तो ये कहूँगा कि बहुत सारे ज्योतिषाचार्यों की गलतफहमी है कि जीवन रेखा से केवल जीवन देखा जाता है, जीवन रेखा से परिवार देखा जाता है, पत्नी देखी जाती है, संतान का भी कुछ हद तक का विचार किया जाता है, धन की स्थितियां देखी जाती है, वाहन देखा जाता है, घर नहीं देखा जाएगा लेकिन घर का सुख जरूर देखा जाएगा, मतलब भवन का सुख, भवन का सुख भी जरूर देखा जाएगा। अगर ये रेखा निर्दोष है और जीवन रेखा कोई सपोर्ट करने वाली कहलाएगी। जीवन रेखा अगर दोषपूर्ण है, दोषपूर्ण का मतलब टूटी है, तो ये सपोर्ट करेगी, उतना खामियाजा आपको नहीं भुगतना पड़ेगा। इस पे यव का निशान है, समस्या आई लेकिन समस्याएं कम आई। अगर ये रेखा नहीं है तो उसके मुकाबले कहीं ना कहीं उस पर सपोर्ट करेगी। ये सपोर्टर है एक तरीके से, मंगल रेखा सपोर्ट करती है चीज़ों का, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि मंगल रेखा को देखने का तरीका क्या है, ठीक है, कैसे हम देखें, किस तरीके से देखें कि उसका क्या प्रभाव होगा, कितना प्रभाव होगा। ये रेखा अगर कहा जाए एक दूरी, एक दूरी एक मानक बना हुआ है, उससे दूर होगी तो ज़्यादा दिक्कत, मतलब हो गया एक इंच से दो इंच के आसपास, ठीक है, एक इंच से दो इंच से दूर है, एक इंच से मतलब एक इंच जो है जीवन रेखा से एक इंच से डेढ़ इंच या दो इंच दूर है, तो ये कहा जाएगा कि इसका प्रभाव कम पड़ेगा, इसका प्रभाव कहीं ना कहीं कम हो जाएगा अगर ये दूरी ज़्यादा है तो। रिश्तों में, संबंधों में कहीं ना कहीं टकराव देगा, उसमें कोई दो राय नहीं है अगर ये दूरी ज़्यादा है, एक इंच या दो इंच से ज़्यादा है तो। वहीं पे अगर ये ये मंगल रेखा आधा इंच के आसपास या आधा इंच से ज़्यादा ना हो, आधा इंच मतलब हो गया ये, मतलब जितना पास होगी, और खासकर अगर कहा जाए थोड़ा सा गैप बना के जितना पास होगी उतना ही अच्छा है। एक मोटा मोटा आप समझ लीजिए कि आधा इंच से दूर ना हो। स्त्रियों से ऐसे लोगों को लाभ मिलता है, धन के लिए, कार्यक्षेत्र के लिए बेहद अच्छा माना गया है, बहुत अच्छा माना गया है। ऐसे लोग अगर कहा जाए तो लोगों की सेवा करते हुए दिखते हैं। किसी प्रकार से किसी और की कारण भी ऐसे लोग कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों का नुकसान करते हैं, क्योंकि भरोसा बहुत जल्दी कर लेते हैं, कानों के कच्चे होते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। अगर ये रेखा पास होगी, प्रेम संबंधों को भी दिखाता है, अनैतिक संबंधों को भी दिखाता है, अनैतिक संबंध, अनैतिक संबंधों को भी दिखाता है, और वो अनैतिक संबंध अगर कहा जाए बहुत लंबे समय तक जो है ये चलने को भी इंगित करता है, सावधानी बढ़ती है। विवाह समय पे हो जाता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। अगर ये रेखा जो है आधा इंच से दूर ना हो, विवाह समय पे हो जाता है, लेकिन पत्नी या वैवाहिक जीवन में असंतुष्टि को भी दिखाता है। कोई ना कोई बात लेके, कोई ना कोई चीज़ों को लेके जो है ये असंतुष्ट करता है। सावधान से समझ लीजिएगा, बहुत मैं ज़रूरी चीज़ें आपको आज बता रहा हूँ मंगल से संबंधित। वहीं पे छोटी-छोटी सी बहुत सारे हाथों में आपको मंगल रेखा मिलेगी इस टाइप की, आधे या इस जगह से शुरू हो, अपना मकान जरूर होगा, ये तय मान के चलिए आपको अपना मकान मिलेगा। प्रॉपर्टी में कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी का लाभ ऐसे लोगों को मिलता है। भले आप भूमि का व्यवसाय करिए, वो एक अलग विषय हो गया, ठीक है। जमीन से संबंधित चीज़ों में लाभ को इंगित करता है, ठीक है। प्रॉपर्टी का काम करिए, देखिए कितना चमकेंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित चीज़ों के लिए बेहद अच्छा है। अगर ये रेखाएं हैं तो कहीं ना कहीं लाभ को बढ़ाने वाली, धन से संबंधित चीज़ों को ये बढ़ावा देता है। बहुत सारे हाथों में इस टाइप से रेखा होती है, मतलब जीवन रेखा से मिल के निकल के आई और शुक्र के क्षेत्र पे गई, मतलब जीवन रेखा से निकली और शुक्र के क्षेत्र पे गई और रेखा स्पष्ट साफ है। जीवन में, जीवन के आरंभ में अगर कहा जाए, शुरुआत में, ठीक है, थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ेगा। ये मंगल रेखा तो नहीं कहा जाएगा इसको, जीवन रेखा से टकरा गई तो कहीं ना कहीं ये भाग्य रेखा ही इसकी संज्ञा है। ध्यान रखिएगा, जब भी ये रेखा जीवन रेखा से मिल जाए तो ये भाग्य रेखा ही कहलाएगी और रेखा जितनी स्पष्ट होगी उतना ही उसका प्रभाव बढ़ेगा। निर्दोष हम लोग जिसे कहते हैं। इसका फल अगर कहा जाए कम उम्र से ही दिखने लगता है, भले संघर्ष किया, मेहनत किया, उसका फायदा जो है आपको मिलना स्टार्ट हो गया। सुखों में कहीं ना कहीं वृद्धि करती है, सुखों को बढ़ाती है। ऐसे व्यक्तियों का व्यवहार अगर कहा जाए अच्छा होता है और जो संतान होती है उनसे उनके संबंध भी कहीं ना कहीं अच्छे कहलाते हैं। संतान भी कहीं ना कहीं योग्य होती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। संतान काबिल होती है ऐसे लोगों की। धनी, धन अच्छी मात्रा में होता है और कहीं ना कहीं ऐसे लोग अगर कहें तो श्रेष्ठ होते हैं। समाज में मान सम्मान, प्रतिष्ठा इत्यादि चीज़ों को भी ये इंगित करता है, को ये दिखाता है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
मंगल रेखा अगर दोषपूर्ण है, दोषपूर्ण का मतलब हो गया टूटी फूटी है या द्वीप है या कई जगह से कट रही है, तो इसका क्या मतलब है? या फिर कोई तिल दाग धब्बा उसके ऊपर आ रहा है, इसका क्या मतलब है? ऐसे लोग चुनौती चुनौती बहुत देते हैं लोगों को, एक चुनौती देने की आदत होती है, ठीक है। हर जगह तो नहीं मैं कहूँगा, कुछ जगहों पर चुनौती देना अच्छा है कि मैं आपसे एक दो घंटा ज़्यादा पढ़ूंगा, ये चुनौती देता हूँ, वो तो एक अच्छा अच्छी चीज़ हो गई। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मैंने चीज़ें आपकी बताई हैं, ठीक है, अगर वो चीज़ें मंगल रेखा पे हैं तो ऐसे में कहा जाएगा व्यक्ति बहुत ज़्यादा पराक्रमी होना भी अच्छा नहीं है। ऐसे लोग अगर कहा जाए निर्भयता, मतलब निडर जिसे कहा जाएगा, डर बहुत कम होता है ऐसे लोगों के अंदर, जिसमें भी नुकसान है, थोड़ा व्यक्ति को डरना चाहिए। अतिवीरता भी अच्छा नहीं कहलाती है। ऐसे लोगों के अंदर सहन शक्ति नहीं होती है। ऐसे लोग अगर कहा जाए तो बिना जवाब कब दे दें, किसको दे दें, कैसे दे दें, कुछ पता नहीं है। ये भी इसके संकेत हैं। अगर मंगल रेखा टूटी फूटी है, यौ का निशान है, तो ऐसे लोगों को हमेशा दिमाग से धैर्य होकर चलना चाहिए। कोई भी निर्णय लें तो देख दाख के लें, लोगों से पूछ पाछ के लें, उसके बाद ही आगे बढ़ें, उसमें कोई दो राय नहीं है। एक चीज़ और मैं जाते जाते बता देता हूँ, अगर मंगल की रेखा के ऊपर द्वीप का साइन बन रहा है, ठीक है, मंगल रेखा के ऊपर द्वीप का साइन बने, या फिर रेखा बहुत ज़्यादा लहरा रही है, लहराने का मतलब हो गया इस टाइप से लहरा रही है, या द्वीप का निशान बन रहा है, या फिर तो ये भी कहीं ना कहीं अगर कहा जाए तो पीड़ित मंगल को दिखाता है, जीवन साथी को कष्ट देता है। खासकर मैं कहूँगा अगर ये रेखा लहराए और दीप का निशान बने, जीवन साथी को कष्ट देता है, दुर्घटना को दिखाता है, वाद विवाद को दिखाता है, या लंबी बीमारी को भी ये दिखाता है। सावधान सावधान होकर चलें, अपना और अपनी पत्नी दोनों का ध्यान रखें। मंगल रेखा पारिवारिक जीवन में उतार चढ़ाव को भी दिखाती है। अगर पीड़ित है तो ये यौ का निशान या आपकी जो है लहरा रही है तो ये पीड़ित कहलाएगी, और ये कहीं ना कहीं जीवन में उतार चढ़ाव को भी दर्शाती है। कुछ चीज़ें मैं मन मंगल से संबंधित बताई, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं समझ में आई तो एक दो बार और देख लीजिएगा, चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कोई प्रश्न हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। ईश्वर आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।